जीतते रहे वही वही सीट।
संघ मुख्यालय है वही वही सीट। अच्छा।
और रामटेक का जिक्र बार बार करते तो रामटेक का एक मतलब एक ऐतिहासिक संदर्भ है संघ के में कि जो डॉक्टर हेडगेवार थे उनकी पहली गिरफ्तारी अंग्रेज शासन के खिलाफ रामटेक में हुई थी, जब वो छात्र नेता के तौर पर काम कर रहे थे और उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ एक वहाँ पर जो समारोह होता था दशहरा समारोह, वहाँ भाषण दिया था, तब उनकी पहली बार गिरफ्तारी रामटेक में हुई थी।
अगले दो ग्राफिक से आपको बेहतर समझ में आएगा बीजेपी की परेशानी क्या रही है 2019 के बाद 2024 के लोकसभा इलेक्शन में। सर इस पर आपका ध्यान चाहूंगा। 2019 विधानसभा चुनाव में बीजेपी को बढ़त कहां कहां थी परसेंटेज वाइज वोट शेयर के साथ रीजन में आपको बता रहा हूं। विदर्भ क्यों बीजेपी के लिए इतना इंपॉर्टेंट है? 33% बढ़त सीटों पर बढ़त थी बीजेपी को विदर्भ में। मराठवाड़ा में 24% पर, मुंबई में 29% पर, नॉर्थ maharashtra में 26% पर, पश्चिमी maharashtra में 25% पर बीजेपी को लीड थी, कोंकण में 18% पर। तो बीजेपी के अपने दम पर विदर्भ उसके लिए इसलिए इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन 2024 आते आते अभी जो आप असेंबली सेगमेंट लीड्स की बात कर रहे थे, कंपेयर कीजिएगा 19 और 24 को। विदर्भ में 29 सीटों पर अगर बीजेपी आप जीती 2019 में, तो इस साल लोकसभा में 15 रह गया।
उन्नीस में
मराठवाड़ा में 16 अगर जीती थी 2019 तो इस बार 8 रह गया। मुंबई रीजन में 16 जीती थी 2019, इस बार 9 रह गया। नॉर्थ maharashtra में 13 सीटें जीती थी, इस बार नॉर्थ maharashtra में उसका परफॉर्मेंस बेटर हुआ, 20 पर उसको लीड्स मिली हैं 20 असेंबली सेगमेंट्स में।
बीस हो गए,
पश्चिमी maharashtra में 20 सीटें जीती थी, इस बार 17 पर उसको लीड थी। कोंकण में 11 का 11 रहा,
अब देखिए 28 सीट लड़कर अगर भाजपा नौ सीटें जीती है तो जाहिर है कि उसके लिए सभी क्षेत्र उसी के अनुरूप रहे हैं। लेकिन इसको दूसरे रूप में भी देखना पड़ेगा कि बीजेपी का वोट परसेंटेज अभी भी 26 परसेंट रहा है, वो सबसे ज्यादा है। और दोनों पक्षों को देख लीजिए, बीजेपी, शिवसेना शिंदे और अजीत अजीत पवार को हालांकि तीन दशमलव छह परसेंट वोट है, लेकिन कांग्रेस, शरद पवार और, और शिवसेना को मिला दें तो वोट परसेंटेज दोनों के बराबर है। ये हमेशा करते समय ध्यान रखिए। दूसरी बात कि मराठवाड़ा में तो उसने आठ सीट लड़ा, आठों हार गई, तो उसमें आठों हार गई, तो उसमें
आठवां हार गई, वाइप आउट हो गया है
वाइप आउट।
वाइप आउट हो गया।
महायुति का।
तो इसीलिए वो जो इस समय जो 2024 के लोकसभा चुनाव के आधार पर 2024 के विधानसभा चुनाव की तुलना करना वो अब समीचीन नहीं है।
हम्म
जैसे 2019 के विधानसभा चुनाव के बाद जिस ढंग से वहां टूट हुई है, तो उस आंकड़े के आधार पर आप कंप्लीट निष्कर्ष नहीं निकाल सकते हैं कि दोनों पार्टियों में से किसका कितना परसेंट वोट ट्रांसफर हुआ, कितना कट गया है, वो इस विधानसभा से होगा।
ठीक है,
तीसरी बात है कि ये जो सर्वे है इसमें कुछ बातें तो उन्होंने अपने हिसाब से सर्वे किया है, वो समझ में आती है कि इस समय महाविकास अघाड़ी इन इन मामलों में आगे है, जैसे वो बता रहे हैं कि बौद्ध और नौ बौद्ध में।
अभी आता हूं सर, वही तो मेन है, अभी भी आता हूं उसमें।
हाँ तो तो ये आया, इसलिए ये जो ये जो है वो, वो तो आंकड़े में से निकाले हुए आंकड़े हैं कि लोकसभा चुनाव के पास इनको इतना है, इनको इसके बाद इतना है। लेकिन जो लोकसभा चुनाव में ऐसी स्थिति हुई पैदा क्यों हुई थी, जब तक उसका विश्लेषण होगा तभी इन आंकड़ों का भी सही विश्लेषण होगा कि ये आंकड़े आए क्यों थे।
ठीक है,
और हम लोग यहां लगातार चर्चा कर रहे हैं। पहला कारण यह था कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर स्वयं असंतोष और विद्रोह था। ये बहुत बड़ा कारण बीजेपी के लिए पूरे maharashtra में, यूपी में, देश भर में था।
हम्म,
कहीं कहीं लोगों ने उसको छोड़ के दिया, कहीं कहीं नहीं दिया है। तो maharashtra में एक बड़ा कारण वो था और उसके कारण लोगों ने प्रतिशोधात्मक में मतदान किए। दूसरा यह था कि शिवसेना दोनों को लेकर के एक कंफ्यूजन भी था और उसमें समस्याएं पैदा हुई। जिस ढंग से अजीत पवार तीसरा तुरंत आए थे, उसको बीजेपी और शिवसेना के लोग तुरंत एक्सेप्ट नहीं कर पाए। शिवसेना के बहुत लोगों को लगा कि आ गया तो हमारा हिस्सा खाएगा, ये अगर नहीं हारा, इसके चक्कर में रह गए तो हमारी सीटें चली जाएंगी। तो वो एक बड़ी लड़ाई उस समय वो थी। और चौथा जो कारण था, जो वहां दलितों का एक बड़ा वोट बैंक है, आप जानते ही हैं कि जो बीजेपी के लिए हमेशा टफ रहा है। तो जब संविधान खत्म हो जाएगा, आरक्षण खत्म हो जाएगा, और अंबेडकर जी वहीं के थे और वहां का दलित जो है मूवमेंट इतना आक्रामक रहा है, तो उसका एक व्यापक असर हुआ उसमें।
ठीक है सर, ठीक है।
अब यह देखना है कि इसीलिए ये आंकड़े जो हैं वो आने वाले समय में विधानसभा में बदलेंगे, लोकसभा का वातावरण नहीं है।
देखिए इसमें तो किसी को भी शक नहीं है। अभी आपने जो सामाजिक वर्गों में किसको कितनी बढ़त या कौन पीछे, वो सबसे इंपॉर्टेंट है, उस पर भी मैं आ रहा हूं थोड़ी देर में। अब ये
इसमें एक चीज और भी ध्यान देना चाहिए, जो विदर्भ, मराठवाड़ा और मुंबई है, भारतीय जनता पार्टी अपनी जगह इंटैक्ट है।
हम्म
उसको जो उम्मीद थी मुंबई में, जो शिंदे जी से उम्मीद थी, जो विदर्भ और मराठवाड़ा में अजीत पवार और शिंदे दोनों से उम्मीद थी, वो पूरी नहीं हो पाई। आप देखिए सीधे सीधे उनतीस से पंद्रह हो गए, सोलह से आठ हो गए, सोलह से नौ हो गए, तो वो बड़ी समस्या है। और मुझे लगता है
नहीं, ये बट ये ये ओनली बीजेपी है, this is not Mahayuti.
नहीं नहीं, मैं ओवरऑल कह रहा हूं, ओवरऑल सीट के लिहाज से जो कहते हैं ना, सीट जो कम हो गई अभी लोकसभा के लिहाज से, तो ये जो तीनों क्षेत्र हैं यहां जो उसको उम्मीद थी कि जुड़ जाएगा, तो भाजपा की परफॉर्मेंस खराब नहीं हुई है, भाजपा की परफॉर्मेंस जस की तस है, उनको जो जोड़ना चाहिए था वो नहीं जुड़ा और उधर वो तीनों मिलकर जुड़ गए, ये महत्वपूर्ण है।
हाँ, अच्छा,
नहीं, विदर्भ में
तो जो अभी जिस
ऐसे कैसे है? जो 2019 की लोकसभा सीटें और 2024 की लोकसभा सीटों में बहुत बड़ा फर्क है भारतीय
विदर्भ में भाजपा कांग्रेस मिलकर 27 सीट ही लाई थी ना विधानसभा के। नहीं नहीं हर्षवर्धन जी,
हाँ
जनता पार्टी की, तो ये कैसे कह सकते हैं कि नहीं?
विदर्भ में सुनिए, विदर्भ में बीजेपी शिवसेना मिलकर 27 सीटें लाई थी, कांग्रेस और राकपा को उस समय भी जो है ना 34 सीटें थी, और उसमें से चार रह गए शिंदे के साथ, आठ उद्धव ठाकरे के साथ चले गए। तो इसलिए इसी तरह से महा अति मुंबई में आप देखेंगे तो 36 में से शिवसेना ने 22 ये ध्यान रखिए, वो शिवसेना के कारण जो है दोनों मिलके दोनों मिलके इकतीस
वैसे भी सबसे कम स्ट्राइक रेट बीजेपी का रहा।
वही कह रहा हूँ कि सबसे कम स्ट्राइक रेट बीजेपी का।
सीटें जीती थी।
अजीत अजीत पवार के बाद सबसे कम स्ट्राइक रेट छह पार्टियों में।
उसके पीछे उसके पीछे वजह भी यही है, भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर लड़ी और जहां उसको जो सपोर्ट मिलना था वो नहीं मिला, जिसको हम लोग बार बार ये कहते रहे कि क्या अजीत पवार कोई वैल्यू एडिशन कर रहे हैं, और मैं इसको बार बार कहता हूं कि लोकसभा में तो नहीं किए, अब विधानसभा कर पाएंगे क्या, ये सवाल।
बीजेपी को उसका अपना वोट मिला था।
बीजेपी को उसका अपना वोट मिला, नहीं वोट मिला होता तो जिस वोट प्रतिशत पर खड़ी है छब्बीस प्रतिशत प्लस पर, वो नहीं होता।
बीजे बीजेपी के अंदर भी इस बात को बहुत नाराजगी थी कि भाई 105 आपके पास विधायक है, उसके बाद भी आपने एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री बनाया और एकनाथ शिंदे ने मुख्यमंत्री बनने के बाद जिस तरीके से अपने आप को स्टेब्लिश करने की राजनीति की है maharashtra के अंदर, वो गठबंधन की राजनीति ज्यादा वो इस चिंता में लगे रहे पूरे समय कि मेरी शिवसेना कैसे मजबूत हो, मेरा पक्ष गठबंधन के अंदर कैसे मजबूत हो और आने वाले विधानसभा चुनाव में तो वो उसमें लगे रहे।
वो तो पहले अपनी गद्दी मजबूत करेंगे ना सर।
तो इस चक्कर में वहां पे जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे उनके अंदर नाराजगी रही कि इतना मजबूत होने के बाद भी हम।
लेकिन लेकिन ये आप जब कह रहे हैं तो मैं अच्छा याद दिला दूं, क्योंकि उसका ग्राफिक नहीं होगा, क्योंकि वो इस सर्वे में इस तरीके से नहीं है, लेकिन मेंशन्ड है। Number one choice of chief minister कौन है maharashtra के लोगों का इस वक्त आप आप जानते हैं इस सर्वे के हिसाब से एकनाथ शिंदे, देवेंद्र फडणवीस नहीं, उद्धव ठाकरे नहीं।
शिंदे।
नहीं, मैं यही एक, एक
नहीं, लेकिन
अगर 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 कोई लॉजिक ये देगा कि भाई अभी तो एकनाथ शिंदे चीफ मिनिस्टर है, तो उद्धव ठाकरे चीफ मिनिस्टर है पांच साल, देवेंद्र फडणवीस चीफ मिनिस्टर है, एकनाथ शिंदे नंबर वन चॉइस है ना।
बात जोड़ू इसमें, हाँ हाँ, देवेंद्र फडणवीस भी रहे हैं। और दूसरी बात इसमें दो बातें समझने की, भाई एकनाथ शिंदे के साथ जो भी समीकरण आपका बना और लोकसभा में यदि उसकी परफॉर्मेंस रही तो क्या उसमें कोई बदलाव आया है?
देखिए, लेकिन ये
कोई बदलाव नहीं आया, बल्कि विधानसभा चुनावों में तो एकनाथ शिंदे ज़्यादा ताकत के साथ लड़ेंगे क्योंकि उनको चीफ मिनिस्टर बनना है लोकसभा में, फिर भी उन्होंने बीजेपी के लिए कुछ सीट छोड़ी होगी।
हम्म ठीक है,
और दूसरी बात, जब हम बार बार ये कहते हैं कि नहीं बीजेपी की ताकत बनी हुई है, तो बीजेपी की तो स्ट्राइक रेट कम हुई है, और अगर बीजेपी इतनी ताकत की है तो फिर तो कोई झगड़ा ही नहीं है, आ जाएंगे
नहीं नहीं, अट्ठाईस,
नहीं, वो कह रहे हैं ये वोट शेयर इतना डाउन, इत, मतलब इतना वोट शेयर नहीं रहता, नहीं तो।
भाई। ओवरऑल आप देखिए ना, इस समय छह <clears throat> पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं, तो कम से कम दो पार्टियां तो आपके खिलाफ खड़ी हो ही रही हैं ना। तो यदि बीजेपी की ताकत केवल 25% वोट है तो 75% वोट आपके पास नहीं है ना,
नहीं, ऐसे अगर जोड़ेंगे ये वाला गणित
समझे?
नहीं छब्बीस
अच्छा
आपने गजब किया विजय जी,
परसेंट
चले, एक, एक ब्रेक का वक्त हो गया।
नहीं एक लाइन तो बोलने दीजिए, जरूरी लाइन है।
हाँ।
तीनों को मिला के बयालीस परसेंट वोट है भाई, फोर्टी टू परसेंट।
तब तो 16 प्रतिशत है, तो मतलब चौरासी प्रतिशत सब उनके खिलाफ हैं, अठारह प्रतिशत है, तेरह प्रतिशत है और तीन प्रतिशत है, तो उनके खिलाफ कितने कितने
नहीं नहीं।
नहीं नहीं, फोर्टी टू परसेंट वोट।
लोग हैं? ये ये।